आज हम एक खास विषय आपके सामने लेकर आ रहे हैं। यह विषय खिलाड़ियों से जुड़ा है, उनके पुरस्कार और सम्मान से जुड़ा है। हमारा सवाल है कि क्या आप एशियाई खेलों में खिलाड़ियों को दी जा रही पुरस्कार राशि और अन्य सुविधाओं को बढ़ाने के लिए भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बयान से सहमत हैं? आपकी राय हमें इस विषय में बोलने के लिए सही दिशा प्रदान करेगी। पहले आप यह समझ लें कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने क्या कहा। हुड्डा साहब चाहते हैं कि haryana सरकार की ओर से खिलाड़ियों को दी जा रही पुरस्कार राशि बढ़ाई जाए। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक लाने वाले खिलाड़ियों को पांच करोड़ रुपए, रजत पदक विजेता को तीन करोड़ और कांस्य पदक विजेता को दो करोड़ रुपए का इनाम मिलना चाहिए। हुड्डा कांग्रेस सरकार की पदक लाओ पदक पाओ की नीति के तहत विजेताओं को DSP जैसे पदों पर नियुक्ति देने की पैरवी भी करते हैं। उनका तर्क है कि जब यूपी सरकार खिलाड़ियों को DSP बना रही है तो बीजेपी जेजेपी सरकार उच्च पद क्यों नहीं दे रही। हुड्डा का कहना है कि कांग्रेस सरकार ने अपनी खेल नीति के तहत लगभग 750 खिलाड़ियों को उच्च पदों पर नियुक्तियां दी थी, परंतु मनोहर सरकार ने सत्ता में आते ही खिलाड़ियों से DSP और क्लास वन के पदों पर नियुक्ति का अधिकार छीन लिया, जबकि उत्तर प्रदेश जैसा पड़ोसी राज्य कांग्रेस की नीति पर अमल करते हुए अपने पदक विजेताओं को DSP पद पर नियुक्ति दे रहा है। आपकी राय जानने से पहले हम यहाँ अपनी राय से आपको अवगत करा रहे हैं, लेकिन हम यह नहीं कहते कि आप हमारी राय का समर्थन करें। आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने मन के विचार हमें बताएंगे तो हम लोगों को सही फीडबैक मिल सकेगा। हमारा मानना है कि खिलाड़ियों को उनकी योग्यता के अनुसार पद मिले। किसी का खेल में योग्य होने का मतलब यह नहीं है कि वह DSP स्तर पर भी अच्छा काम कर पाएगा। इसी तरह सीमा की रक्षा करने वाले जवान के परिवार को जो राशि सरकार की ओर से दी जाती है, उससे अधिक राशि किसी खिलाड़ी को नहीं मिलनी चाहिए। दौलत के तराजू से सम्मान नहीं तोला जाना चाहिए। इस विषय में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वेद प्रकाश विद्रोही ने लीक से हटकर अपने विचार हमसे साझा किए हैं। हालांकि मैं कांग्रेस नेता की हैसियत से नहीं बल्कि अपनी गैर सरकारी संस्था ग्रामीण भारत के अध्यक्ष की हैसियत से ऐसा कह रहे हैं। आप एक बार उन्हें सुन लीजिए।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सरकार से मांग की है कि gold medal वाले को पाँच करोड़, silver medal वाले को तीन करोड़ और bronze medal वाले को दो करोड़ देने की मांग की है। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, जो खिलाड़ी राष्ट्र का गौरव बढ़ाते हैं और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में मेडल लाते हैं, उनको जितना भी पैसा मिल जाए वो कम है। परंतु सरकारों को एक इसकी एक सीमा तय करनी होगी कि आखिर तक कितना पैसा आप उनको दोगे। haryana में भी इसकी सीमा तय होनी चाहिए, क्योंकि एक सीमा से ज़्यादा अगर आप खिलाड़ियों को पैसा देते हो फिर वो लालच में आ जाता है, उससे बहुत से विवाद भी पैदा होते हैं।
अगर हम एक सीमा भी तय नहीं करेंगे,
पूर्व सीएम की मांग को आप कितना सही बताते हैं?
नहीं मैं कह रहा हूँ पाँच करोड़ तक तो ठीक है, परंतु एक कैप भी लगनी चाहिए।
पदक विजेताओं को DSP पद मिलना चाहिए, इस बात को आप कहाँ तक सही मानते हैं?
देखिए, haryana ने ये शुरुआत की थी। जब पहली बार कांग्रेस की सरकार आई थी 2004 से 5 से 2014, उसके बीच में जो कॉमनवेल्थ गेम हुए थे और एशियाड गेम हुए थे, उसमें स्वर्ण पदक विजेताओं को DSP लगाया गया था। तो उस समय haryana में 10-12 लोग DSP लगे थे। अब बाद में सरकार ने इस पॉलिसी को चेंज कर दिया। उस समय भी मेरी राय थी, जब कांग्रेस के ज़माने में मेरी व्यक्तिगत राय है कि खिलाड़ियों को पुलिस DSP का पद देना उचित नहीं है। उसका कारण है, जो पुलिसिंग का पद है वो अन्वेषण का पद है, कानून व्यवस्था को लागू करने का पद है। अगर आप खिलाड़ियों को DSP बनाएंगे तो haryana में डीएसपीज की पोस्ट कितनी है? अगर उसके अंदर gold medal लेने वाले खिलाड़ी तो बहुत ज़्यादा हैं। अगर इस तरह ही हम बनाते रहेंगे तो एक तिहाई पोस्ट जो कुल पोस्ट है वो तो खिलाड़ियों को चली जाएगी। और खिलाड़ी DSP के रूप में फील्ड में तो काम करते नहीं है, वो तो खेल के अंदर काम करते हैं, तो उससे हमारी पुलिसिंग भी प्रभावित होगी। तो खिलाड़ियों को DSP का पद देने की बजाय प्रथम श्रेणी का ऐसा पद दिया जाए जिससे जो खिलाड़ी जिसको आपने हायर किया है, अच्छी नौकरी दी है स्टेट में, उस खिलाड़ी का भी सम्मान हो और जिस खेल का वो खिलाड़ी है, जिस खेल का वो एक्सपर्ट है, उस खेल का भी वो प्रदेश में विकास करने में सहयोग दे। तो इस पर एक गंभीरता से विचार करने की जरूरत है। मैं, मेरी निजी राय है, और उस समय भी भूपेंद्र सिंह हुड्डा सरकार में भी मैंने अपने ग्रामीण भारत अध्यक्ष की हैसियत से सार्वजनिक बयान भी दिया था कि खिलाड़ियों को DSP पद देना उचित नहीं है। मैं अपनी उस राय पर आज भी कायम हूं।
एक सेना के जवान के शहीद होने की जो राशि दी जाती है, उससे ज़्यादा राशि किसी खिलाड़ियों को देना क्या उचित मानते हैं?
जी नहीं, मेरा बड़ा स्पष्ट मानना है, जो देश की रक्षा करता हुआ एक जवान शहीद होता है वो एक जवान शहीद नहीं होता, वो उसके साथ उसके पूरे परिवार की जिम्मेदारियां जुड़ी हुई होती है। और जब एक सैनिक शहीद होता है उसका परिवार भी अनाथ हो जाता है। ऐसी स्थिति में किसी भी प्रदेश को जो अपना प्रोत्साहन राशि या का जो राशि है वो कभी भी शहीद सैनिक से ज़्यादा नहीं रखनी चाहिए। मेरा मानना है कि शहीदों को जितनी सम्मान राशि मिले उससे ज़्यादा किसी को भी सम्मान राशि देना सरकार की तरफ से उचित नहीं है।
Thank you.
Screen पर दिख रहे नंबर पर आप हमें अपनी राय भेज सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी आप अपनी राय लिख सकते हैं। इसी के साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।